हाँ फहले देखलो पहले देखलो अब सच बताना देखके कितना कोष्ट आया होगा टोटल PC का देखो कोई भी इस्टाम को देखके तो तुम नहीं बता सकते इसका क्या बजट होगा अब लगभग में जो माइंड में आ रहा है उसको कमेंट करो बाकी पूरा डिटेल तो मेरा वीडियो में मिलिये जाएग और इस वीडियो में एक सर्प्राइज विये तो वीडियो के साथ बने रहना देखो कस्टमर को अभी कुछ भी लेना है ना तो यूटूब पे सर्च करके पूरा रिसर्च करते हैं अब कौन सा प्रोसेसर कैसा है कौन लेटेस्ट है कौन बेटर है कौन इडिटिंग के लिए है ये सब कुछ यूटूब पे देखने के बाद मेरे सौप पे आते है कस्टमर अब इतना जानकारी लेने के बाद जब बिल्ड होता है PC तो थोड़ा बजेट रेंज में खतरनाक PC बिल्ड हो जाता है अब ये PC कैसा ये तो तुम लोग बताओगे बाकि इसमें क्या क्या आप कंपोनेंट्स यूज़ हुआ ये हम बताते हैं देखो ये PC तो इंटल में बिल्ड किये हैं और इसमें प्रोसेसर i5 का 12 जनरेशन F3 जोला यूज़ की है इसके बारे में क्या ही बताओगे सब जानते हो तुम लोग फिर भी जान लो इसमें 6 कोर और 12 थ्रेट होता है मल्टि टास्किंग के लिए बहुत मज़दार प्रोसेसर है मज़ा आ जाता यूज़ करने में और रैम यूज़ की है 32 मेगा अर्टज वाला 16 जीवी करसेर देखो ये रैम का परफोरेंस बहुत अच्छा है ले के यूज़ करके तो देख लो और एसेशडी यूज़ कर रहे एकसपीजी कंपनी का 512 जीवी अनवीमी अब ये एसेशडी इसलिए उच कर रहे क्योंकि इसका परफोरेंस बहुत अच्छा है और ये सब कंपोनेंट के लिए मदरबोर्ड यूज़ की है 1610 ये मदरबोर्ड बजट में अच्छा है काहे कि इस मदरबोर्ड में जो भी जरुवत का चीज़े सब मिल जाता है एक एनवी एमी दुद्दू को रैम सलाटे को ग्राफिस काड का जगा बस बस इस बजट में तो इतना ही चाहिए बजट में ग्राफिस काड लेना है तो 1650 ले लो वो भी 4GB वाला है मल्टी टास्किंग और बहुत सारा गेम भी रन कर सकते हो इसमें तो हम भी यही यूज कर रहे हैं कि इसका परफॉर्मेंस कस्टमर बताया बहुत अच्छा है आरे मतलब असेंबल करने में यूज कर रहे है अब इसमें लगाएंगे इंटल वाला प्रोसेसर हमको तो इंटल का प्रोसेसर यूजर फ्रेंटी लगता है इसलिए आख बंद करके भी इसको अच्छा से लगा सकते हैं सिंगल रैम हम सकेंड स्लोट में ही क्यों लगाते हैं कॉमेंट में जरूर बताना जानते हो तो और हाँ सिषडी आने से तो रॉकेट जिसा उड़ता है सिस्टम अब तो बहुत सारा कॉमेंट आया था कि इंटीग्रेट थर्मल पेस्ट जो देता हूँ बहुत काम होता है इसलिए अलग से भी डाला कीज़े इसलिए इतना सारा डाल दिये हैं लेकिन जादा नहीं अभी गर्मी के हिसाब से इतना थर्मल पेस्ट बहुत है अब बोड रेडी हो गया तो इसको फटा फट से करते है कैबिनेट में असेंबल अब असेंबल प्रोसेस में ज्यादा टाइम नहीं लगता है इतना अच्छा कैबिनेट और इतना अच्छा स्पेस के साथ आता है और फटाक से विंडो 11 इंस्टॉल करके रेडी कर दिये इसमें कीबोर्ड माउस और अच्छा खासा मोनीटर है LG कमपनी का हम तो ये सिस्टम मल्टि टास्किंग के लिए बिल्ड किये हैं अब तुमको जो मन करता इसमें कर लो गेमिंग इडिटिंग जो करना कर लो अच्छा अच्छा सारा कन्फिक्रेशन है और हाँ हम कल वाला वीडियो में बोले थे 100 कमेंट हो जाएगा तो अपना सौप का टूर करा देंगी इतना जल्दी हो जाएगा ये नहीं सोचे थे अब उसके लिए वीडियो सूट करना स्टार कर दिये तो जल्दी से आ जाएगा मेरा सौप का टूर और बहुत सारा हो तो कमेंट में बताना मिलता है नेक्स्ट वीडियो में